गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम पढ़ेंगे lesson number three the rats and the elephant चूहे और हाथी। लॉन्ग लॉन्ग एगो बहुत लंबे समय पहले a group of rats group of rats group यानी समूह ऑफ रैट्स यानी चूहों का समूह लिव्ड यानी रहता था हैप्पीली यानी खुशी खुशी इन अ फॉरेस्ट कहाँ पर? एक जंगल में। एक चूहों का समूह एक जंगल में खुशी खुशी रहता था। वन डे एक दिन a herd of elephants herd मतलब झुंड, हाथियों का झुंड। एक दिन पास्ट यानी गुजरा थ्रो यानी में होकर डेट एरिया उस क्षेत्र में से होकर गुजरा इन सर्च ऑफ वाटर पानी की तलाश में। सर्च मतलब तलाश में, इन सर्च ऑफ वाटर पानी की तलाश में एक हाथियों का झुंड उस क्षेत्र में से होकर गुजरा। कहाँ से गुजरा? जहाँ चूहे का ग्रुप रहता था, उस एरिया में होके गुजरा। Many homes of the rats many यानी कई घर ऑफ the rats यानी चूहों के कई घर वर डिस्ट्रॉयड नष्ट हो गए अंडर their big feet उनके बड़े बड़े पैरों के नीचे दबकर उनके चूहों के घर नष्ट हो गए। Some rats were also killed कुछ चूहे भी मारे गए। द किंग ऑफ रैट्स चूहों का राजा मूषक राज क्या नाम था चूहों का राजा का? Mushak Raj. Went to the king of elephants went यानी गया to the king of elephants हाथियों के राजा के पास गया। गजराज, हाथियों के राजा का क्या नाम था? गजराज। एंड और रिक्वेस्टेड और प्रार्थना की हिम टू टेक कि उसे ले जाए हिज हर्ड अपने झुंड को ले जाए थ्रो अनादर रूट दूसरे ठीक है बेटा? The king of rats Mushak Raj went to the king of elephants चूहों का जो राजा था मूषक राज वो गया, किसके पास गया? हाथियों के राजा गजराज के पास। एंड रिक्वेस्टेड हिम और उससे प्रार्थना की टू टेक हिज हर्ड कि वह अपने झुंड को ले जाए थ्रो अनादर रूट दूसरे रास्ते में से होकर रूट यानी रास्ता टू द पोंड यानी तालाब पर।
कहाँ ले जाए? अपने झुंड को दूसरे रास्ते में से होकर तालाब पर ले जाए। ही एक्सेप्टेड उसने स्वीकार कर लिया the request यानी प्रार्थना को एंड और टोल्ड और कहा the elephants to take the other way कि वे दूसरा रास्ता लें विदाउट डिस्टर्बिंग the rats चूहों को बिना डिस्टर्ब किए, परेशान किए बिना वो दूसरा रास्ता ले लें। Mushak Raj was very happy Mushak Raj बहुत खुश हुआ एंड प्लीज्ड और वो बहुत प्रसन्न था विद गजराज गजराज से। ही थैंक्ड हिम उसने उसे धन्यवाद दिया एंड प्रॉमिस्ड प्रॉमिस मीन्स वादा करना, उसने वायदा किया डैट की the rats would always be ready कि चूहे हमेशा तैयार रहेंगे टू हेल्प the elephants हाथियों की सहायता करने के लिए। If needed अगर आवश्यकता पड़ी, कभी भी आवश्यकता पड़ी तो चूहे हमेशा हाथियों की सहायता करने के लिए तैयार रहेंगे। हियरिंग यह सुनकर दिस यानी यह यह सुनकर the elephants in the herd elephants यानी हाथियों का झुंड जोर से हंसने लगा लाफ्ट हंसा थिंकिंग यह सोचकर कि how small rats के कैसे छोटे चूहे could help big elephants बड़े हाथियों की सहायता कर सकते हैं। बेटा अभी पहले अपन ने ये पढ़ा, आधा लेसन हम कल पढ़ेंगे। इस लेसन को आप अच्छे से पढ़ना, इसके टिपिकल वर्ड जो मैं मीनिंग लिखा रही हूँ उन्हें अच्छे से लर्न करना, लिख करके मुझे भेजना और इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करना, क्योंकि जब हिंदी समझ में आएगी ना बेटा तभी अपन क्या करेंगे, पैसेज समझ पाएंगे।